महवीव जहनती के अफसर पर देश भर में खास आयोजन के गए थे जहारास्ट्रिय रास्धानी दिली के प्रगती मैदान में इस्तित भारत मंडपम में भी कार्यक्रम का आयोजन क्या गया था इसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी शौमिल हुए थे इस दोरान पिये प्रग्य सागर महराज ने पीम मोधी की तारीफ की उन्होंने पीम модी को चक्रवर्ती बताया साती लोगों से चक्रवर्ती बोलने का आवाहन किया अचारिय श्वी ने कहा कि गुरुवर्ब ने कहा था कि देश में एक चक्रवर्ती आएगा और Narendra मोदी ने वो उपमा सिद्ध कर दी दिली स्टेट हैड अपनी श्यान की रिपोर्ट पूझ गुर्देव विद्यनद महराजी ने कहा था कि देश में एक ऐसा चकवर्ती आएगा जो इस भारत को विश्व गुरू बनाएगा मैं समझ नहीं पा रहा था उस बात को मैंने समझा नहीं था लेकिन मुझे आज समझ में आ रहा है हमारे माननी नरेंद मोधी का नाम न और नरेंद का अर्थ होता है नरों का इंद्र मनुस्यों का इंद्र चक्रवर्ती चक्रवर्ती और यहीं चक्रवर्ती है और मैं पूरे विश्व से वो देश से कहना चाहता हूँ हमारे माननी प्रधान मंतरी के नाम के आंगे चकवर्ती नरेंद्र मोदी लगाया जाए जैसे सदाल पटल के आंगे लोह पुरुस की उपमा दी गई थी आज सारा जैन समाज नरेंद्र मोदी को चकवर्ती बोलेगा भगवान महावीर ने एक महत्वपुर्ण बात कही है एक का मानुसी जाई मनुस्य जाती एक है हर व्यक्ति का उठान हर व्यक्ति का आरोन और हर व्यक्ति का मंगल होना चाहिए बंधुओं मैं आप लोगों से कहना चाह रही हूँ इसी सोच के मालिक हमारे देश के गौरव माननीय समाननीय प्रधान मंत्री जी एक नजीर है एक उदारन है जो विकास और विरासत को एक साथ लेकर चल रहे हैं और मुझे लगता है, ये केवल माननिय प्रधान मंत्री ही नहीं, एक राजर्शी के रूप में है, जिस राज में रहते हुए, जो तपश्या कर रहे हैं, वो आप और हम सब के लिए प्रेरना है, हमने देखा, अभी हम दिल्ली NCR में ब्रह्मन कर रहे थे, और हमने G20 की जो प कर्तित्व की हो सकती है, जिसके दिल और दिमाग में विकास के सपने होते हैं, हम हमारे देश के गौरव, प्रहान मंत्री जे के प्रतिय मंगल कामना करते हैं, सुब कामना करते हैं, कि आपके करिश्माई कर्तित्व और प्रखर नेत्तित्व से हमारे भार्त वर्ष का यश् मान और अधिक शिक्रों तक पहुंचे